नमस्कार, मैं हूँ दिबांग और इस समय मैं हूँ लखनऊ में। वजह आप सब जानते हैं, देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव, यानी अगर इस देश की बात करें तो सबसे बड़ा चुनाव, अगर उत्तर प्रदेश अपने आप में देश होता तो दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा देश होता। और इस इन चुनावों में जो सबसे बड़े प्रबल दावेदार हैं वो हैं अखिलेश यादव। इस समय हमारे साथ हैं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष। आपका स्वागत है अखिलेश जी।
मैं धन्यवाद देता हूँ आपका।
आपकी आवाज़ ज़रूर थोड़ी बैठ गई है, पर आप दिख अभी भी बिल्कुल ताज़ा रहे हैं, इसका क्या राज है?
नहीं, आवाज़ तो इसलिए दब गई है क्योंकि इधर बहुत बोलना पड़ा और क्योंकि आप कार्यक्रम कर रहे हैं तो डस्ट भी है और आपको बोलना भी बहुत है, वो कारण है।
हाँ,
लेकिन मुझे लगता है कि जो बात बोली गई है वो जनता तक पहुँची है।
तो जैसे अगर आप अभी एक एक दौर का चुनाव और बाकी है, अगर जैसे अगर आप से कोई पूछे कि भाई क्यों दिया लोगों ने आपको इस बार वोट क्यों दिया, तो आप क्या कहेंगे, क्या वजह रही खास?
मैं इस चुनाव को इस तरह देखता हूँ, पहले चरण से ये चुनाव जनता का चुनाव बन गया और किसान, नौजवान, व्यापारी, हर वर्ग के लोग एकदम साथ आ गए। तो ये जनता का चुनाव था और जनता भारतीय जनता पार्टी से दुखी थी, परेशान थी और उसका कारण ये बना कि समाजवादी पार्टी के साथ जनता खड़ी हुई कि उन्हें विकल्प के रूप में समाजवादी पार्टी दिखाई दी।
एक ये बात है कि आप जो कह रहे हैं, ये सबने नोट किया कि भाई विकल्प के रूप में आपका उभार हुआ, इसका कहाँ तक फायदा होता है ये मैं बात पूछूँगा बाद में। मैं आपसे ये पूछ पूछना चाहता हूँ कि अगर योगी सरकार की बात करें तो तीन बड़ी आपको कमजोरियाँ क्या लगती हैं इस योगी सरकार की?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने लोकतंत्र पर भरोसा नहीं किया और जो जनता की हर जगह आवाज़ दबाने की कोशिश की गई। यहाँ जितना भी नौजवान आया वो अपमानित होकर के गया। यहाँ कई बेरोजगार नौजवान अपनी मांगों को लेकर के, कुछ संगठन के लोग तो पाँच-पाँच साल यहाँ रहे हैं, पाँच साल में भी उन्हें न्याय नहीं दिया सरकार ने।
बेरोजगार जो आए,
आपने वो किसान का आंदोलन देखा गाजीपुर बॉर्डर पे, और जो बॉर्डर दिल्ली से लगे हुए थे जहाँ आंदोलन चल रहा था, ये सरकार सुनने के तैयार नहीं है। और डेमोक्रेसी में अगर आप लोगों की बात नहीं सुनोगे और सुन करके आपको कुछ फैसले लेने हैं, उनका समाधान करना है, तो इसलिए नौजवान नाराज रहा, किसान दुखी रहा। और जिस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर में इन्होंने मनमानी की है, आज अगर हम देश के आंकड़े देखें, फेक इनकाउंटर्स में यूपी नंबर वन है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन से नोटिस सबसे ज़्यादा यूपी को मिली हैं, कस्टोडियल डेथ में नंबर वन है। और दुख की बात यह है कि आईपीएस फरार है यूपी से, तो ये कहीं ना कहीं कारण बना जो भारतीय जनता पार्टी ने जनता की नहीं सुनवाई की, उसी वजह से आज उत्तर प्रदेश से जनता बाहर कर रही है इनको।
एक और जो बात होती है और ख़ासतौर पे उन पार्टियों के बारे में जहाँ एक परिवार से पार्टियां चलती हैं या एक बड़ी पार्टी किसी ने बनाई और फिर बाद में उनकी बेटी आ गई, ये कई राज्यों में हम ये देख सकते हैं, परिवारवादी बात, परिवारवाद वाली बात। आ, आपने कहा कि आप अपने बच्चों को नहीं लाएंगे, इस बार आपने अपने परिवार को भी एक तरीके से दूर रखा। क्या ये एक नई सोची समझी, क्या यही है नई सपा कि जिसमें आप ये कहते हैं कि नहीं सबको हिस्सेदारी मिलेगी, सबको भागीदारी मिलेगी?
समाजवादी पार्टी की कोशिश रही कि जो समाजवादी पार्टी पे आरोप लगते रहे उन आरोपों से बाहर चले जाएं, और इसीलिए परिवार के किसी सदस्य को ज़्यादा मौका नहीं दिया जो चुनाव लड़े, और भविष्य में भी कोशिश होगी।
हाँ।
हाँ, लेकिन अगर कोई क्षेत्र में अगर मेहनत करता है, क्षेत्र अगर उसको मांग करता है, वो एक अलग विषय हो जाएगा। लेकिन समाजवादी पार्टी की कोशिश रहेगी कि परिवार के लोगों को कम से कम राजनीति की तरफ लाया जाए।
जी हाँ, पर ये बात कांग्रेस वाले नहीं करते, ये बात बीजेपी वाले ज़्यादा करते हैं।
नहीं, बीजेपी वाले इसलिए करते हैं कि उन्हें परिवारों की चिंता ही नहीं है।
हाँ।
और अगर परिवारों की चिंता होती तो क्या मजदूर पैदल पैदल घर पहुंचते? अगर उन परिवारों की चिंता होती जो कोविड में जिस तरह से लोगों की जान गई है, ना दवाई दे पाए ना बिस्तर दे पाए, और कोविड में सबने देखा था किस तरीके से गंगा माँ के अंदर हजारों लाशें बह रही थीं, तो ये जिम्मेदारी उनकी थी, बीजेपी की जिम्मेदारी थी, सरकार बीजेपी की थी, और वो आरोप विपक्ष में लगाते हैं। इसीलिए मैंने कई बार मौकों पर कहा कि जिनके परिवार होते हैं वो परिवार का दुख दर्द समझ सकते हैं। इस सरकार ने इसी गोमती किनारे दूसरी तरफ दाह संस्कार के लिए लकड़ी नहीं दे पाए, और जब वहाँ लाशें जल रही थी, दाह संस्कार हो रहा था, इन्होंने टीन शेड लगा करके छिपाने का काम किया। तो ये सरकार के वो लोग हैं जो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे खुशी है कि उत्तर प्रदेश की जनता ने इस बार इनको उत्तर प्रदेश से हटा दिया।
जी, आपको ऐसा लगता है?
हाँ, मुझे पूरा भरोसा है कि इस बार जनता ने इनको हटा दिया।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।